आज आपां गनित दा एक बहुत ही दिल्चस्प विशा करन जा रहे हां ए विशा स्टार्ट करन तो पहला आओ आपां एक छोटा जा किसे बच्चे वारे आसी उक गल सुन दे हां तो आसी देख दे हां कि आसी की सिख्या जस जीत छेमी क्लास विच पढ़दा है ते पहुत ही प्यारा बच्चा है उसनू सेव खाने बहुत पसंधन ओहो निजमद रूपनाल अपना पढ़दा है शाम नू कुछ देर ली खेलता है जदो खेड के आउंदा है फिर उस ओहो सेव जरूर खान दा है उसनू बड़े ही स पसंधन ओह इक दिन आंदा है टे ओह अपना एक सेव लेंदा है ते उसेव खा ले अचे मिले पूरे और सेव खा लेंदा है ते हुन जेकर में तो नोग एक स्पने सेव खाया तो तोसी में नू कीजवाब दाओंगे कि जस जीत ने एक सेव खाय यह वी कह सकते हां जसजीत ने एक पूरा सेब खाया फिर बटे अगले दिन की होया जदो जसजीत खेड के आया तो उस दी सिस्टर भी नाल ही आ गई ताहुन उसने की किता वह बहुत अच्छा बच्चा सी उसने फिर उसने सेब खाना सी लेकिन उसने देख्या एक सेब है परसी दो जाने ने मेरी सिस्टर भी मेरे नाल है ताँ उसने सेब दें किते धो बराबर हिसे किते इक हिस्सा उसने आ खाल रिया एक अपनी शिस्टर दो दें देंदी विद्धाना और जवाब ठीक है था आफ फेर देखिए उस तो अगले दिन जदुधिस जीता था उसने देखिया उसने इक सेव लिया तक आज युस अपने किनने से करेंगा चार चार जने हो गए था उन्हां उसने की तर चार बराबर हिसे किते ते शबनी किसा दे दिनके त कि जस्जीत ने आज किना सेव खाया तहुन की तुसी जवाब दमोंगे कि जग जीत ने जस्जीत ने एक सेव दे चार बराबर हिस्से किते अते एक हिस्सा खाया ता देखो वेटे अपकुछ सोच देहां कि जसजीत ने पहले दिन पूरा सेजल खाया फिर उसने I guess दो ब्राबर हिस्षे एक एक हिस्वानर स Dus युद Mitt पड कोशिश कर देहां कि उसनों संख्यामा विच लिखिए ता जदो मैं कमा कि जजीत ने इक पूरा सेव खाया तुसी सब थोड़ी जी ओर बुक लगे अधी रोटी दे दो वो ता अध्दासा नों पता है लेकिन असी ए सोचना है वेटा कि असी उसनों गनित च या संख्यामा दे विच असी उसनों किवे लिखना है ता वेटे आज मैं तो नों ए दसांगी कि असी ऐस्तरा दे जदो सिचुएशन कि उसनों कि इससे और ने वित्वीनरिंदाव करें जदों सिच किसे ज़ीज दे बॉरबर करें सिचुएशी लें देवाग अध्य मैं मैं जड़ा हिस्सा खाया वह असी उपर लिख दिता ते असी इस तरह एक लाइन एक छोटा जाए दे विच्छ सी रेखा काट कहलो ज़ा ओधे विच्छ सी लगा दें दें यानि हुन मैंनू पढ़ागी कि में एक वटा दो जदो मैं एक वटा दो पढ़िया ते दा मतरव की है कि किसे चीज दे दो बराबर हिस्से किते गए ते ओधे विच्छ एक हिस्सा ले लेया गया या चलो कुछ भी यानि ओसा डेनाल हो दा कंसर्न है एक हिस्से नाल ता आ देखो ना जजजीत ने की किता सेव दे दो बराबर हिस्से किते अते एक खाले ता सी उसनों किवे लिखा पढ़ांगे एक वटा दो की पढ़ांगे इसनों सी एक वटा दो हुन अग्गे उस्तों अगले दिन जिस जीतने की किता सी एक सेव दे चार बराबर हिस्से किते अते एक हिस्सा खाया मैंनों पता हुनता तुसी बहुत जल्दी दास दमोंगे की चार बराबर हिस्से किते अत उस विच्छो इक हिस्सा उसने खाया ता इसनों सी पढ़ांगे कि एक वटा चार ता ए बेटा तुसी देख्या ना पूरी एन्नी वड़ी गालनू जड़ी असी बोली उसनों सी किन्नी असानी नालसी ओदे विच्छासी गनित जैसी संख्यामा दे ओदे संख्यात्मक रूप देवी जशी दर्स आ देता एक वटा दो पढ़ना भी तुसी सीख लिया एक वटा चार ठीक है बच्चियो आओ कुछ होर आपां देख दे हां एक होरुदार अर्ण लेंदे हां कल संजना दी माता जी ने केक बनाया उस दे छे ब्राबर पाग किते अते इक पाग संजना न दे दिता दसो संजना ने किन्ना केक खाया देखो बेटा केक बनया उसे ब्राबर हिससे कर देते यानी कि कुल ब्राबर पाग किन्ने होए केक दे छे संजना ने किन्ना केक खाया क्योंकि उसने ता इक पाग खाया है पूरे केक दे छे पाग गांदे विचो एक पाग खाया है तो असी इसनों उनके में लिखांगे तो अनों लिखना आ गया है एक वटा छे ते दे विच बेटा आपकी करने हाँ जो देखो तुसी देखे ना असी छोटी जी लाइन लगा के उपर ते नीचे दो संख्या वा लिखिया होई यान जेड़ी नीचे वाली संख्या है ओ की अनल देखो उसनों असी बोल देहां हर की बोल देहां हर ते एक की दर सौंधी है कि किसे चीज दे असी किन्ने ब्राबर हिस्से किते हां ते जड़ी उपर वाली चीज है उसनों असी बोल देहां आंश की बोलांगे आंश ते एक की दर सौंधी है कि असी ओ ब्राबर हिस्से विच्चों किन्ना लिया है तो उन्हों समझ आगे गल ता असी बोल लांगे एक वटा छे एक की है आंच छे की है हर आओ बटे आपां एक होर असी उदारन लेंदे हां बटा एक मैं तुसी देख रहे हो एक पेपर दी इक स्ट्रिप कटी है पेपर दी देखके अपा एक स्ट्रिप ले लई ते ए स्ट्रिप नू मैं पांच बराबर हिस्यां देविच वंड देता ठीक है बटा फिर मैं की किता मैं इस दे कोई दो हिस्स्यां विच मैं कलर कर देता देखो इस दे दो हिस्स्यां दे विच मैं यलो कलर कर देता फिर मेरा दिल की था कि मैं इस दे एक हिस्से विच होर कलर कर देता ताहूं देखो बेटा कि मैं तो नोई question पुछना है कि मैं तो नोई कवां कि जड़ी एवली strip है जो दो आपा पहलना 5 हिस्तियां विच बंडिया जड़ी एवली strip है एदे विच जो रांगदार रांगदार हिससे लई एथे लिख दें आपा रांगदार हिससे लई पेन लिखो हिससे लई पिन यानि कि रांगदार जिया आपा दसना होवे किसे नो पा दसना होवे विए दे विच किन्ना हिससा है दा रांगदार है ता आपा किमे लिखांगे बेटे टोटल किन्ना है इस दे किन्ने पा किते सी असी 5 वो दे विच्चो रंगदार किने हां दू ता यह दा मतलब केड़ी पिन बनगी पेटे तो अटेकुल दो वटा पांच वसे तरह नाल अगली तुसी देखो चितर दे विच्च हून किने रंगदार पाग नू गिन नसी लिखनी है रंगदार पाग ली ता बेटे कि मैं लिख बच्चे नों लागता है कि नाल जोड के ही ऐस तरह कुछ नहीं है कि नाल ही जोड के अगला कलर होना चाहिए जड़ा मर्जी इँ कर दुए क्योंकि हिस्से की हान ब्राबर हान और चो कोई विससे जड़ा हो उस जो कलर कर सकता है हुन बेटे आपãy देखो ऐस्तराँ एहां संख्यााँवाह जिविन इक वटा छे इक वटा चार, इक वटा दो, दो वटा तिन तिन वटा पंज आप पड़िया है ना हुन सारेवधार्नाच एन्नानु बेटे असी की बोल देहा हाँ, पिन्ना, की बोल देहाँ, पिन्ना एस्तरा दी जड़िया संख्या महान असी पिन्ना बोल देहां बिटा इंगलिश जैसी बोल देहां इननु फ्रेक्शन्स की बोल देहां फ्रेक्शन्स ता बिटा अपा की सिखना है की देख्या सी की पिन्न ओ संख्या है जो एक पूरी वस्तुदा पाग दर सौन्दी है यानी कोई पूरी वस्तुदा पाग दर सौन्दी है पिन ओ संख्या है मैं हुन इसी चीज नो दुवारा लिख रहे हैं ते तो नो डिफ्रेंस दास रहे हैं पिन ओ संख्या है जो एक पूरन दापा आगदर सौंदी है यह बेटा इधी एक्चुली जो अपा लिखन देवी चैसी यूज़ कार देऊ पूरन दापा आगदर सौंदी है तो आपने मांच अक्सर बच्चया नो लागदा भी पूरन शव्द की है पूरन दा अर्थ सिंपल जो एक पूरी वस्तु पूरन दा अर्थ की होंदा है पूरी वस्तु कुछ भी हो सकती है पूरी वस्तु ठीक है तुसी को रिब्बन ले सकने हूं पूरी वस्तु ठीक है आप रोटी खामने हो एक रोटी पूरी वस्तु हो सकते हैं कुछ भी एक पूरी वस्तु हो सकते हैं जिस दे कि असी ब्राबर पाग कर सकते हैं क Колि का आओ मूनसी एक चीज ओर सोच दें तुसी देख रहे हो स면ा थे बटतने की देख रहे है छे चोंडी दीख रहे हैं स्टार्स दिख रहे हां में तो नू कैमां बहod एद ना तुशिं दो ब्राबरबर वागह विच वंड दो तुसी वंड़ सकते हुए उन्ना नू दो प्राब्र वाग विच अंजी बड़ा असान है एसी आलोजी वंड़ दित्ता सी दो वाग वाग विच ते फिर में तो नू कवां भी एदेना इक पाग दे विच कलर करदो तुसी कर सकते हुए ना देखो छीके ना असी इसनो उसी तरह हुन तो नू किन्ने स्टार्स दिख रहे हन नो हुन मैं तो नू कवां कि बेटे एना नू तिन ब्राबर हिस्से विच वंड़ सकते हुए तुसी हां जी असी वंड़ सकते हां बिल्कुल ब्राबर हिस्षे होगे और एक दे विच्च असी की कर देता कलर कर देता यह दो दे विच कलर कर देता ता उसी तरह बैटे इक चीज आपा हो लें हुन किन्य हान साङदे कोल अठ्ञान मैं तो नुखवा की इननू तुसी चार ब्राबर हिस्य विच वंडू त smartest यह उस्तरा वण्ड देते 4 ब्राबर हिस्य विच मेरा इथे मतलब सी दस अन्दा कि पहला असी भटा सेव लेया असी उसनों वंड लिया चार हिस्यांच फेर असी केक लिया उसनों वंड लिया उत्थे पर सब कुछ एक सी केक भी एक सी फेर किसी बटा सेब भी एक सी लेकिन एथे की है अपने कुल किन्ने स्टार्ज ने छे पर असी एना नू छे नू भी ता दो हिस्यांच वंडिया है पूरन दा पाक्डर सुन्दी है एह पूरन एक इकल्ली वस्तु वी हो सकती है जिमे की सेव केक या काघज्दी स्ट्रिप या वस्तु मां दा एक स्मूवी हो सकता है समुव जिमे कि आपा हुने उधारन कीता है, आपने कोल की सी, स्टार्स, पूरा उना दा गृूप सी, जिदू कि असी, वंड़िया ब्राबर हिस्से आच, कई वर हुंदा नहीं, जिमे मानलो तो अधिकूल कुछ बंटे हां, मानलो दास बंटे हां तो अधिकूल ते दो अध पेटा मतलब आपा जरूरी नि कि एक चीज ब्राबर हिससे करने किसी एक सुमू है उस दे भी असी ब्राबर हिस्से कर सकने हैं आओ विचार करिए पिन दा की अर्थ है मैं तो नो एक चीज तुसी बिलकुल देखना है जदो तो अडेकोल कोई वी ऐस्तरा तिन वटाट या कोई वी इस फॉर्म चे लिखी कोई पिन तो नो तुसी देख देओ जिसनों असी पिन बोल देख देखना दी फॉर्म चे कोई वी जे संख्या लिखी है तो तो अटे दिमाग चे एकदम की आना चाहिदा है तुसी तिन वटाट पढ़ता लिया पर तो अटे दिमाग चे पिच्चर की बननी चाहिदी है तुसी टाइम की कोई फ़वान चीज है जिसने असी किन्ने ब्राबर ही से किते हो अंht त daí उस विचो असी किन्ने इससे लाए हो न तिन की मालव होसक्त है किस दे दमाग चेस Πांड़ कि आपने कुछ चीज गोल है और तो असी इसने तो नहीं थी दो ठीक है किसे दे धी माग गचे आस्तरा की दिप्फित्रा बन सक्दा है ठीक है वेटा आठीन से हो गचे हम अपत इन लएएख जड़े मर्जीत इन तुसि jestem लार कर सक्देँ तहां केम दा अर्थ है कि ज़ों वी तुसों पिन देखो तें तो देKI जो कमाक पिच्चर भाने में ठाई है । कस वाज़ए नियुकर बंब कोई तीक भी रर्बन ०ॉ उस्ञार है उतल एक मिया जा अर्थ birlikte न प्तुत्स रीमी यह अपने मारा सकत दी चांई है यकमार सामदे फिशे जहां एक खेतर दा पाग खेतर जिवें अपा खेतर बनाया गोल बना ले आए थे अपा इस तरह एनों तुसे आई भी सोच सकते हूं इमेजन जो होर बड़ा करने भी मेरे को लिएक खेत है जिवें आँ मालो खेत दे मैं कि इन्ने आठ ब्राबर हिस्से कर ले ते तिन जो मैं की सबजियां भी इस देतियां मालो इस तरह भी आपा उसनों सोच सकते हूं ता आपा बेटे की सिख्या की जदों भी असी कोई पिन देखनी है कोई पिन लिखी होई है ता उसनों असी की में सोचना है आओ आपा हुन जो जिनना का आपा सिख्या है असी उस दे थोड़ी जी प्रैक्टिस करिए लेट एस ट्राइट दा फ्रैक्षन रिप्रेजेंटिंग दा शेड़ी रिजन यानि की आओ छाया अंकित पाग हुनदा है जड़ा रंगदार पाग नू दरसोंदी होई पिन नू लिखन दी कोशिश करिए एदेभिक देखो तो आढ़े सामने चार तुसे देख रहे हूं पिचर देख रहे हूं पहले एदे विच देखो वीटे शाया आंकित ने गचक पिन दो Mississippi चार जule देखनी है में vivo अहले कि łफ्रेंदेश सब और देखने हां कि विद्ट qr हिस्सेहान देखो विटा कुल बराबर किन्य है से एक एक दो तिन थे चार चार ताइए पोल हिस्सेहान ऊपा नीचे लिख दिता रंग किन्याच हो एखान नो ठीक है एदे विच किन्याच रांग किता होया है तुसी गिनवी सकते हूँ एक दो तिन चार पंच छे सत अठ अठ वटा नो उसे तरह बेटे अगले चितर दे विच देखो कुल किन्या तो डेकुल बॉल्स दिखाईयांगे यहान किन्या हान बेटे अठ ते रांग किन्याच किता होया है चार विच उसे तरह अगले विच बेटे चौथे दे विच तुसी बिल्कुल ठीक एक वटा चार कुल किसे चार है से हान एक विच रांग किता होया है उसे तरह बेटे आपा जल्दी ना लग लेदा भी कर दे हां देखो इस विच किन्ने हिस्से हान कुल 1,2,3,4,5,6,7,7 बेटे कुल इस हिस्से हान और किन्ने अच रंग किता हुए 1,2,3 चीक है उसे तरह बेटे अगले विच देखिया सी 1,2,3,4,3,4,8,4,12,15 जल्दीनाल ते रंग किन्ने अच किता हुए सिरुफ तिन दे विच अगल किन्ने अच रंग किता हुए था 10 वटा 10 चीक है उस तो अगले देविच बेटा साथ देखो कुल कि नहीं से हान देखो 1,2,3,4,5,6,7,8,9 और रंग किन्ने अच किता है 1,2,3,4 ऐस तरह नाल बेटा सी इस नू पिन लिख देंदे हां जे उसने चायां कितली पुछी अता यह लिख देता मालोप तो नू कैदवे एक मिंटे आही क्वश्चन आपा देखी सिर्फ एदे ली देखांगी ओ तो नू कैदेंदे भी पिन लिखो जीदेच जीडी रंगदार नहीं है उसले पिन लिखो फेर की हो जाएगी बटे कुले से ता चार यान पर जिनाज रंग नहीं ओकिन नहीं हो जाणगी तिन ता फेर की हो जाएगी तिन वटा चार ता आओ आपा इक अगे हुन होर तरा दा क्वेश्चिन सिख दे हां कलर दा पार्ट एकोर्डिंग टू दा गिवन फ्रेक्शन दित्ती पिन अनसार पागानू छाया अंकित करो पहल्ला ता आपा पिन लिखी सी उंसा नूँप पिन नोने दित्ती हो जाए असी ओधे पिन दे अकॉर्डिंग असी ओधे विच उनने पार्ट कलर कर देने हन देखो वेटा पहला चित्तर दे वीच इक वटा छे यानि टोटल पाग तोडे 6 हो चुके हन तूसे किसे इक विच की कर देना है क को आप इस्वीच कर देता है ठीक है उस तो अगे एक वटा चार एक वटा चार चार पार होय है होन पई से लुआ कर देना है मैं कज हमतर नहीं पूरा कर रहा ह। सिरफ इंडिकेट कर रही है, ठीक है, उस्तो बाद इक वटा तिन दिविच अपक कोई विपार कर सकती है, पहला कर लो, लास्ट वाला कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बटा, उस्तो बाद तीन वटा चार, आप अपकेज इदे तीन इससे बैटे कलर कर दवांगे, चार बटा नौ यानि कि चार जड़े मर्जी तुसी लेके तुसी इसनो कलर कर सकते ठीक है बटे उस तो बाद हुन एक क्वेश्चन है एदे वर्यापा सूचना है Let us find errors if any कि एदे विच कोई गल्ती है ता पो लबनी है ठीक है फुन पहले चितर दे विच देखो एक तरी पुझ है ता उनौ कहरे ऐसा उनौ कहरे दिस इस वान अपॉन टू कि जड़ी एक कलर वाला हिस्सा है चाय अंकित पाग है वो एक वटा दो है तो तुसी दस्सों कि ए ठीक है अपा जड़ा कलर पाग है आसे उसनौ एक वटा दो लिख सकते है गलती लब गई ना हां जी ये दे विच मिस्टेक है कि अपनी सब तो पहली कंडिशन की सी कि ब्राबर दे पाग होने चाहिए दे हां ये ता ब्राबर है यह नहीं ब्राबर पाग नहीं है न त्री पुझ दे एस करके आपा लिखांगे कि ये दे विच की गलती है कि एस त्री पुझ दे ब्राबर पाग ही नहीं होए हां पूरी जो पूरन दे कहलो त्री पुझ दे कहलो ब्राबर पाग नहीं हां उसे तरह अगलेच देखो वेटे की एक वटा चार है ये भी गलत है क्योंकि पाग चारो ब्राबर ही नहीं हैं उस तरह उस तो अगलेच भी आपड़ देख रहे हैं कि जड़े पाग है चारो ब्राबर नहीं हैं इस करके वेटा इस चीज नो बहुत ही चंगी तरह तुसी या आओ होना आप एक बहुत ही interesting question करते हैं कि 8 कंटे एक दिन दी केड़ी पिन है what fraction of a day is 8 hours देखो वेटा what fraction of a day is 8 hours मतलब 8 कंटे पूरे दिन दी केड़ी पिन है सब्तो पहला इदर साथ कॉल कंटे है JENN इदर पूरा दिन है दिन देशा नो ब्राबर हिस्से करने पैने है कादेच करने पैने क्योटी आप जड़ा हिस्से केड़ी अप कंटेयां चैस करके दिनानो वेसी कंटेयां ब्राबर वंड लोग है ब्राबर हिस्थे आना मतलब ओ आपनू पता ही है एक दिन दे विच बेटे किनने कंटे हुन दे हान हान जी चौवी कंटे यानी कैन दपावे कि यसी एक दिननू चौवी ब्राबर हिस्थे आन दे विच वंड लिया ठीक है ना ता वट फ्रेक्शन ओफ डे तासी लिखांगे आठ कंटे एक दिन दी केडी पिन हान यह उसी हुन की जवाब लिखांगे केडी पिन दर सौधी है हान जी आठ कंटे है ते कुल किनने कंटे चौवी तो दे विच विच वासी किनने कंटे ले आठ ता आमसर की आएगा आठ वटा चौवी बहुत यह अनल बटे करना है बच्चे अक्सर की गलती कर जान दे हैं इस तरहां दे क्वेश्चिन जिवे आठ लिख देता इक वटा आठ या इस तरहां भी लिख जान दे हैं नहीं ए नहीं आठ अपन बता है न कंटे हिस्सा है अठ वटार इसर दे को लाएगा आठ वटा चौव नहीं बते एक होर पढ़ा ही इंट्रस्टिंग कर दें थो तों बारान दियां प्रकरतिक संख्यावा लिखा अच़वा ना विच्चों अपा आज संख्यावा नू केडी पिन पर दरशित करेगी देखो बैटे दो तो बारां पहला आपा नूँ पता है असी लिख लेन ने आफटा फट लिख लेया ना बैटे अपा ठीक है एदे विच्छो अपा आज संख्यामा तुसी सीख चुक्यों अच्छी तरह नाल बैटे अपा आज संख्यामा केडिया केडिया हान दो तिन ग्यारा केडिया हुंदे आपा आज संख्यामा जिनना दे केवल दो ही गुनन खंड हुंदे हान केड़े हुंदे हान एक ते एको संख्या आप ता बैटे आपा देख्या किन्निया आपा आज संख्यामा हान गिंती करो अमपा आज संख्यावा दी गिंती किनी है एक दो तिन चार ते पंच ते कुल किनीया संख्यावा बेटा अपा हुन किनीया लेंगा हन एथे साथे को दो ते बारा दे विचकार किनीया संख्यावा हन बेटे कुल किनीया हन ग्यारा एथे वे कई वर बच्चे 12 लिख जान दें पर अपा क्योंकि 2 तो शुरू कितने इस करके 11 23 एक केड़ी पिंड बनेगी पेटे अपा आज संख्यावन उदर सान ली केड़ी पिंड बनेगी 5 बटा 11 तब पेटा एस तरह नाल हमेशा असी की देखना हुंदा है कि सब्सक्राइब पहला देखना है कि कुल ओ किन्या चीजा हान या उस चीज दे किन्ये बराबर हिस्से हान ठीक है ते असी उस विच्चों किन्ये लए हान तो ओ दे नाल पेटे असी क्वेश्चन आजड़ा पास नूँ पिन लिख सक दे हान उन जिवे इस क्वेश्चन आपा जल्दी नाल कर सक दे हान तो अडेकुल कुल किन्या एदे विच तुसी देख रहे हूं सरकल किन्ये देख रहे हूं 8 ते मैं तो नुकमा भी तुसी पिन लिखो जिन्ना दे विच क्रॉस लग गया हुए तो तुसी बड़ी फटा फट लिख भी दिता होना है तो चार वटा 8 ता पिटे इस तरह नाल तुसी अपने आसपस भी लबबंदी कोशिश करो कि आपा पिन्ना कित्ते यूज कर देया उन मैं तो ने एक छोटा जा काम दस दिया जड़ा तुसी अपने मम्मी पापा नो पुछके उदे वारे पता करने है जी मैं तुसी कई वर कहां दियो ना तुसी कुछ खरीदन जा रहे हो कोई सबजी लें जा रहे हो तो अड़े घया है उदह की मतलब है तिन पह उदा की मतलब अद्दा किलो है था की मतलब है तो एस ओमवर्क नाल अपका फ़ए अगले पिरेट देवीच मिलांगे एस करके तुसी कपना exercise तो डेकोल math करे पाई हन ता आपनी एस exercise दे बेटा सारे question तुसी करके रखने हन मिनों मीदा बेटे तो अनों पिन्ना वारे की वंदिया हन एस वरे अच्छी तरह नाल जानकरी हो गई होगी Thank you so much Thank you